घुटना, कंधा या कमर, चाहे जैसा हो दर्द, Dr. Ortho आपको देता है दर्द से पूरी आजादी, एक भरपूर जिंदगी।
महाभारत में धृतराष्ट्र और पांडु दोनों भाई थे। धृतराष्ट्र बड़े थे यानी सिंहासन के असली हकदार, लेकिन सिंहासन मिला पांडु को क्योंकि धृतराष्ट्र नेत्रहीन थे। धृतराष्ट्र के बड़े बेटे दुर्योधन को हमेशा लगता था कि वो इस लिहाज से सिंहासन के असली उत्तराधिकारी हैं, लेकिन सिंहासन छोटे भाई के बेटे धर्मराज युधिष्ठिर को मिलना था। फिर ऐसा युद्ध हुआ कि जैसा इतिहास में कभी नहीं हुआ। आप सोच रहे होंगे ये कहानी क्यों? ये कहानी सिर्फ इस बात को बताने के लिए है कि सत्ता और सिंहासन की लड़ाई भाई को भाई से बढ़ा देती है। जहां मामला सत्ता का हो वहां रिश्तों में कड़वाहट अपने आप आने लगती है। चलिए अब आपको इस खबर के बारे में बताते हैं। Andhra Pradesh के CM हैं Jagan Mohan Reddy. कह सकते हैं कि उन्हें आंध्र की गद्दी विरासत में मिली है। उनकी बहन है YS Sharmila Reddy, वो भी नेता हैं। उनकी सभाओं में भी भारी भीड़ उमड़ती है। आय से अधिक संपत्ति के मामले में जब जगन रेड्डी जेल में थे तब शर्मिला ने पार्टी कमान संभाली थी। उन्होंने 2019 के चुनाव में जमकर प्रचार किया था और पार्टी को जीत दिलाई थी। Andhra Pradesh में sharmila Reddy जाना पहचाना नाम है, लेकिन वो सरकार में शामिल नहीं है। अब ऐसी खबरें हैं कि वो अपनी अलग पार्टी बनाने वाली हैं। थोड़ा और विस्तार से बताते हैं। sharmila Reddy चाहती थी कि Jagan Mohan Reddy अपनी पार्टी YSR Congress का विस्तार Telangana में भी करें, लेकिन जगन को ये आइडिया पसंद नहीं आया। अब शर्मिला ने अकेले ही Telangana के रण में उतरने का मन बना लिया है। शर्मिला का कहना है कि वो Telangana में राजन्ना राज्यम यानी वाईएस राजशेखर रेड्डी का शासन लाना चाहती हैं। वाईएस राजशेखर रेड्डी जगन और शर्मिला के पिता थे। 2 सितंबर 2009 को हेलीकॉप्टर दुर्घटना में उनकी मौत हो गई थी। पिता की मौत के बाद Jagan Mohan Reddy ने एक यात्रा शुरू की, कांग्रेस का साथ छोड़ दिया और 2011 में बनाई YSR Congress. जगन की मां विजयम्मा भी विधायक थीं, जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। Jagan Mohan Reddy और विजयम्मा ने Andhra Pradesh में के विभाजन के खिलाफ भूख हड़ताल की थी। 2014 की विधानसभा चुनाव में YSR Congress को हार का सामना करना पड़ा, लेकिन जगन विपक्ष का सबसे प्रमुख चेहरा बन गए थे। 2017 में उन्होंने प्रजा संकल्प यात्रा शुरू की। 2019 में यह यात्रा खत्म हुई। 2019 के चुनाव में Jagan Mohan Reddy जीते और CM बने। अब सवाल कि भाई बहन के बीच सब कुछ ठीक नहीं है क्या? जगन का पूरा संघर्ष, उनकी यात्राएं, मैनेजमेंट, बड़े फैसले, इन सब में उनकी मदद की उनकी मां विजयम्मा और बहन शर्मिला ने। शर्मिला जनता के बीच गई, यात्राएं की, रैलियां की और घर घर गली गली वोट भी मांगे। यानी कहा जा सकता है कि उन्होंने YSR Congress को बनाने, खड़ा करने और सत्ता के शीर्ष तक पहुंचाने के लिए जान लगा दी। लेकिन अब अगर वो नई पार्टी बनाने के लिए सोच रही हैं तो सवाल जरूर होगा कि क्या भाई बहन के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है? क्या CM बनने के बाद Jagan Mohan Reddy ने अपनी बहन की सलाह लेनी छोड़ दी है? शर्मिला ने अपने बयान में राजन्ना राज्यम की बात कही है। 2023 के चुनाव में उतरने की मंशा जताई है। उन्होंने अपने पिता के पुराने सहयोगियों के साथ बैठक की और फिर Telangana के चुनावी मैदान में उतरने का फैसला किया। इसी दौरान आंध्र में YSR Congress के एक नेता सज्जल रामकृष्ण ने कहा कि जगन और शर्मिला के बीच विचारों का अंतर है, लेकिन दोनों में कोई मतभेद नहीं है। सज्जल ने कहा कि शर्मिला को लगता है कि Telangana में वाईएसआर के बहुत समर्थक हैं और वहां विस्तार करना चाहिए, लेकिन जगन का मानना है कि ऐसा करने से पार्टी को नुकसान होगा। सज्जल रामकृष्ण ने कहा कि शर्मिला ने अपना रास्ता चुन लिया है। वहीं शर्मिला ने कहा कि आंध्र में Jagan Mohan Reddy ने अच्छा काम किया है, मैं अपना काम अब Telangana में करना चाहती हूँ। इस मामले में मैंने जगन से बात नहीं की है। पार्टी बनाना एक साहसिक फैसला है। जगन और मेरे बीच रिश्ते जारी हैं, लेकिन मेरा अपना अलग राजनीतिक रास्ता है। मैं लोगों के बीच जाऊंगी और Telangana में नई पार्टी खड़ी करूंगी। सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ तिहत्तर को शर्मिला का जन्म हुआ था। वे फिलहाल सैंतालीस साल की हैं, दो बच्चे हैं, एक बेटा है और एक बेटी। शर्मिला ने राजनीति के दांव-पेच बचपन से देखे हैं। माँ और पिता की राजनीति को करीब से देखा है। Telangana और Andhra Pradesh में बड़ा नेटवर्क है। उनके पास एक पार्टी को सफलतापूर्वक खड़ा करने का अनुभव भी है। अब देखना होगा कि Telangana की राजनीति में शर्मिला क्या उलटफेर कर पाएंगी। और एक सवाल भी है, वो ये कि बहन और भाई के बीच सत्ता और सिंहासन ने दूरियां पैदा कर दी हैं क्या? जो होगा वो भी हम आपको बताएंगे। आप देखते रहिए The Lallantop.